सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार GA by Piyush sir पे। दोस्तों सुबह के छह बज चुके हैं और आपके लिए ताजा तरीन खबरें लेकर के आप, आपके पीयूष सर आ चुके हैं जीए जीके जीएस के one stop centre GA by Piyush sir channel पे। तो जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों अगर आपके एग्जाम में current affair GA GK GS आता है तो उसका वन स्टॉप सेंटर यही है, चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो। दोस्तों सबसे ज्यादा, सबसे पहले current AFFAIRS, सबसे ज्यादा current AFFAIRS हम लोग यहाँ पे कवर करते हैं दोस्तों, जिसमें कि केवल current AFFAIRS में बात होती है, इधर उधर की बातें हम लोग इस क्लास में नहीं करते क्योंकि आपका टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट है। मतलब मेरा कहने का मतलब है बहुत सारे स्टैटिक जीके के पार्ट लोग जो कवर कराते हैं वो यहां पर दोस्तों शाम को पांच बजे होता है। शाम को पांच बजे जो है बेस्ट 200 banking और जनरल अवेयरनेस की क्लास होती है, मैराथन क्लास दोस्तों, जो कि शाम को पांच बजे डेली होती है। तो इस क्लास को जिसे हम लोग ब्रह्मास्त्र और सिलेक्शन वाली क्लास कहते हैं दोस्तों, कि जिसने हमेशा से आपको करंट अफेयर में मैक्सिमम अटेम्प्ट कराए, जिसमें हम लोग लास्ट सिक्स मंथ करंट अफेयर की जो है सारी क्लासेस करते हैं। ये वो क्लास है दोस्तों जो आपको का गेम चेंज करेगी, आपको हाईएस्ट अटेम्प्ट कराएगी। तो ये क्लास दोस्तों शुरू हो चुकी है कल से। कल हम लोग ने इसको जो है किया था रात को नौ बजे, ठीक है दोस्तों। बहुत जल्द आपके टॉप टेन इकोनॉमिक और banking फाइनेंशियल टर्म्स की क्लास शुरू होने वाली है ग्यारह बजे से। एक बार आप लोग मेंस के रिदम में आ जाएंगे फिर ये क्लास शुरू होगी। एक बार आप लोग मेंस के रिदम में आ जाएंगे, ठीक है। गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। नैन्सी ने लिखा है गुड मॉर्निंग गूगल सर। ये तो आप लोगों का प्यार का दिया हुआ नाम है गूगल सर, जो आप लोग प्यार से बुलाते आ रहे हैं इतने सालों से, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले जो लोग भाई पीडीएफ चाहते हैं वो लोग GA by Piyush sir Telegram channel को ज्वाइन कर लें। GA by Piyush sir Telegram channel को। जिन लोगों को टेलीग्राम नहीं है वो लोग मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं उनको अपने ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड कर दूंगा। पीडीएफ्स और आ, जो है उनको मेरे लेक्चर के लिंक्स वहां से मिल जाएंगे। Eight two double nine two eight seven eight one two मेरा नंबर है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा दोस्तों। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास ताबड़तोड़ तरीके से। केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन पर भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रेक का उद्घाटन किया है? एल्यूमिनियम फ्रेट रेक का उद्घाटन किया है दोस्तों, ये किस रेलवे स्टेशन पर किया है? तो दोस्तों ये जो है इन्होंने भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पर किया है। भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पर दोस्तों किया। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर, जहां पे आप देखा जाए तो नवीन पटनायक जो कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं, उनके पिताजी बीजू पटनायक जी के नाम से एयरपोर्ट भी है, उनके नाम से एयरपोर्ट भी है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए तो दोस्तों अश्विनी वैष्णव ने जो है इंडिया का पहला एल्युमिनियम फ्रेट रैक जो है आ, को उद्घाटन किया है भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पर, ठीक है, क्लियर है। ये आईडीएसओ, हिंडाल्को और बेस्को वेगन की तरफ से के तीनों की मदद से डिजाइन किया गया है, डेवलप किया गया है दोस्तों स्वदेशी रूप से। It will reduce carbon footprint due to lower consumption of fuel. Fuel के लोअर कंजम्पशन की वजह से ये कार्बन फुटप्रिंट को कम करेगा दोस्तों, यानी प्रदूषण को कम करेगा, ठीक है दोस्तों। नई दिल्ली में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में पीएम किसान सम्मान सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है दोस्तों? तो ये जो है नरेंद्र मोदी जी ने किया है दोस्तों। पीएम किसान की बारहवीं किस्त भी दोस्तों करोड़ों किसानों को सोलह हजार करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं। बात समझ में आ रही है। 600 प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्रों और एग्री स्टार्टअप कॉन्क्लेव प्रदर्शनी का उद्घाटन भी हो रहा है। एक राष्ट्र एक उर्वरक का भी शुभारंभ दोस्तों इस यहां पर किया जा रहा है नई दिल्ली में। कहां पर किया जा रहा है? नई दिल्ली में किया जा रहा है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अगर बात करें किसान सम्मान की, तो किसान सम्मान निधि जो है पीएम किसान का फुल फॉर्म ही होता है किसान सम्मान निधि, किसान सम्मान निधि। तो दोस्तों ये जो है दो दो हजार रुपए हर चार महीने पे दिए जाते हैं, दो दो हजार रुपए हर चार महीने पे दिए जाते हैं, साल भर में तीन बार दिए जाते हैं और छह हजार रुपए सालाना ये मिलती है। बारहवीं किस्त का मतलब है अभी तक भारत के जो है किसानों को चौबीस हजार रुपए दिए जा चुके हैं, बारह दूनी चौबीस यानी ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज दिए जा चुके हैं, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। तो दोस्तों इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसे कि पूसा कैंपस भी कहा जाता है, ये नई दिल्ली में स्थित है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, ये आपके स्टैटिक जीके का क्वेश्चन बनता है। तो दोस्तों ये जो है यहीं का है। ओके, बात समझ में आ रहा है? तो चलिए, तो दोस्तों तेरह हजार किसानों और लगभग एक हजार पांच सौ एग्रीकल्चर स्टार्टअप ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, ठीक है, ओके। तो पीएम किसान सम्मान निधि की कौन सी किस्त जारी हुई है? बारहवीं किस्त जारी हुई है। कितने रुपए बांटे गए हैं प्रधानमंत्री के द्वारा? सोलह हजार करोड़ रुपए बांटे गए हैं।
दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देश को कितनी डिजिटल banking यूनिट्स समर्पित की है? देश को कितनी डिजिटल banking यूनिट्स को समर्पित किया है दोस्तों, ये आप लोगों को बताना है। देश को कितनी डिजिटल banking यूनिट समर्पित की गई हैं? तो 75 डिजिटल banking यूनिट समर्पित की गई हैं। 75 डिजिटल banking यूनिट्स को क्या किया गया है? समर्पित किया गया है, डेडिकेट किया गया है। बात समझ में आ रही है? क्लियर बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों इसकी, इसका जिक्र जरूर था, बजट में इसका जिक्र था दोस्तों कि डिजिटल banking यूनिट्स 75 साल है, 75 जिलों में 75 डिजिटल banking यूनिट्स बनाई जाएंगी। ठीक है, तो यहां पे डिजिटल banking यूनिट्स का जो है शुभारंभ यहां पे किया गया नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, हर जगह पर इसे शुरू किया गया है। ठीक है, इससे जो है दोस्तों बहुत सारी banking फैसिलिटी जनता को जो है यहाँ पे मिलेगी, जैसे सेविंग अकाउंट वो अपना जो है ओपन करा सकते हैं, बैलेंस चेक कर सकते हैं, प्रिंट आउट पासबुक प्रिंट आउट करा सकते हैं, फंड ट्रांसफर, एफडी में इन्वेस्टमेंट, लोन के लिए apply, credit card debit card के लिए अप्लाई, टैक्स और बिल्स ये सब पे कर सकते हैं वहां से। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में एम्स बिलासपुर में, हिमाचल प्रदेश में एम्स का भी उद्घाटन किया है। चौथे वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन दोस्तों अंधौरा ऊना से दिल्ली तक के लिए किया है। महाकालेश्वर मंदिर के जो है साढ़े आठ सौ करोड़ के कॉरिडोर को दोस्तों उद्घाटन किया है। उसके बाद दोस्तों चंबा डिस्ट्रिक्ट में हिमाचल प्रदेश में दो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को दोस्तों इन्होंने उद्घाटन किया है और दिल्ली में इन्होंने किसान सम्मेलन का भी उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया है। दोस्तों वंदे भारत एक फ्रेट ट्रेन भी चलाई गई है जो दिल्ली से मुंबई के लिए चलाई गई है, दिल्ली से मुंबई के लिए चलाई गई है। आज फॉन्ट साइज स्मॉल है क्या? फॉन्ट साइज स्मॉल नहीं है, कंटेंट ज्यादा है। फॉन्ट साइज स्मॉल नहीं है, हमेशा ये न्यूज रहती थी, ये नहीं रहता था, आज ये भी है, इसलिए लग रहा है ऐसा। एक ही पेज पे देने की कोशिश की है, वरना दूसरे पेज पे कर देते तो बड़ा हो जाता। तुम लोग को दिख रहा है ना, इतना बस काफी है। दिख रहा है कि नहीं? नहीं दिख रहा है तो कल से इसको अगले पेज पे कर देंगे, नेक्स्ट पेज पे। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों अभी 23 आईआईटीज का एक इन्वेंटिव प्रोग्राम भी हुआ था, 23 आईआईटीज का। अभी 23 एम्स में दोस्तों जो है 23 एम्स को महापुरुषों के नाम से रखने की भी बात कही गई थी। दोस्तों ग्वालियर मध्य प्रदेश में राजमाता विजय राजे सिंधिया हवाई अड्डे के नए टर्मिनल की आधारशिला किसने रखी है?
Who has laid foundation stone of new terminal building of Rajmata Vijay Raje Scindia. दोस्तों विजय राजे सिंधिया जी जो हैं ये बीजेपी की फाउंडर रही। ये मतलब इनके आगे अटल जी अटल जी बच्चे थे, ये पैसे वाली थी, राजमाता थी राजघराने की। इनके बेटे माधव राव सिंधिया और इनकी बेटी जो है वसुंधरा राजे सिंधिया। माधव राजे सिंधिया जो है चले गए राजीव गांधी के साथ कांग्रेस में। कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, बीजेपी कहीं से जो है कि गवर्नमेंट में नहीं थी। वसुंधरा राजे सिंधिया बीजेपी में माता जी के अपने हिसाब से ये राजस्थान की चीफ मिनिस्टर बनी अशोक गहलोत के पहले। माधवराव सिंधिया राजीव गांधी के कार्यकाल में बहुत सारे चीजों में मंत्री बने। अब बाद में इनके बेटे हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया। ज्योतिरादित्य सिंधिया ये लोग राज परिवार के हैं। विजय राजे सिंधिया का सौ साल पूरा हुआ था राजमाता का, तो बीजेपी ने सौ का सिक्का जारी किया। तो सोचो बीजेपी को फंडिंग करने वाली ये थी जब बीजेपी शुरुआत कर रही थी, चुनाव लड़वाती थी अटल बिहारी वाजपेयी को, और अटल बिहारी वाजपेयी को ये चुनाव लड़वा रही थी, इनका बेटा अटल बिहारी वाजपेयी के खिलाफ खड़ा हो गया कांग्रेस से। तो फिर सोचो माँ बेटे में दरार आ गई, लेकिन बीजेपी से इनकी श्रद्धा नहीं खत्म हुई। तो दोस्तों अब पोता जो है वापस से कांग्रेस से बीजेपी में वापस आ चुका है, मतलब कांग्रेस में ही था वो बीजेपी में आ गया है। तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कि सिविल एविएशन मिनिस्टर भी हैं, तो ग्वालियर में दोस्तों इनका एक महल भी है जिसको जय विलास पैलेस कहते हैं, जहां बराक ओबामा भी आ चुके हैं, जहां मैं भी गया था दोस्तों। समझ में आ गया? तो दोस्तों जो है जय विलास पैलेस जो है ये कई बार एग्जाम में आता है कि ये पैलेस कहां पर है, तो ये पैलेस ग्वालियर में है, ये पैलेस ग्वालियर में है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए तो दोस्तों खानदान का परिचय होना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपके लिए जो है विजय राजे सिंधिया कौन है, ज्योतिरादित्य सिंधिया कौन है, जय विलास पैलेस, ये सब न्यूज में है और आज ही के न्यूज में आपको ये पता चलेगा कि ये खानदान का परिचय मैंने क्यों दिया है, ये ब्लड रिलेशन मैंने आपको क्यों बताया है, ये आपको जो है समझ में आ जाएगा। एक तो विजय राजे सिंधिया का आपको समझ में आ गया कि भाई बीजेपी क्यों इनके नाम से चीजें उद्घाटन कर रही है, नई टर्मिनल बिल्डिंग बना रही है एयरपोर्ट में, है ना, जिसकी कॉस्टिंग 446 करोड़ है। गृह मंत्री अमित शाह जी जो कोऑपरेशन मिनिस्टर हैं, इन्होंने दोस्तों इसको शुरू किया। उसके बाद दोस्तों जल जीवन मिशन प्रोजेक्ट जो तिरालीस हजार करोड़ का है, 3143 विलेजेस में दोस्तों इसके भी फाउंडेशन स्टोन की आधारशिला रखी। ठीक है, क्लियर है। प्रधानमंत्री आवास योजना में बेनिफिशरीज को दोस्तों 1202 रूरल घर और 256 अर्बन घर भी यहाँ पर अमित शाह जी ने प्रोवाइड कराए हैं। एमपी में भी लग रहा है इलेक्शन होने वाला है अगले साल, इसीलिए देखो ये सारी चीजें यहाँ पे भी शुरू हो गई है। दोस्तों, commerce and industry minister Piyush Goyal has released the fourth Leads 2020 report in which 15 states and union territories have come out as achievers. What does I stands for in LEADS? वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने चौथी लीड्स रिपोर्ट जारी की है, जिसमें 15 राज्यों को अचीवर्स कैटेगरी में रखा गया है। 15 राज्यों को किसमें रखा गया है? अचीवर कैटेगरी में रखा गया है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो दोस्तों जो है यहां पर लीड्स में ए का क्या अर्थ है? तो दोस्तों लीड्स का जो है अर्थ है, लीड्स में ए का अर्थ है अक्रॉस। क्या अर्थ है लीड्स में? एल, एल का मतलब है दोस्तों लॉजिस्टिक और एस का मतलब है स्टेट्स। यानी कि क्या लीड्स का फुल फॉर्म हुआ? Logistic ease across different state. Logistic कहां पे इजी है और जहां पे आराम से लॉजिस्टिक की चीजें होती हैं, माल ढुलाई जो है और माल जो है परिवहन अच्छे से होता है। दोस्तों इसमें जो है 15 राज्यों को अचीवर कैटेगरी में डाला गया है। दोस्तों आंध्र प्रदेश, आसाम और गुजरात जो है उन 15 स्टेट और यूनियन टेरिटरी में है जो अचीवर्स कैटेगरी में हैं। बाकी है केरल, मध्य प्रदेश, राजस्थान, पुडुचेरी, सिक्किम और त्रिपुरा। ये जब जो है दोस्तों ये फास्ट मूवर्स कैटेगरी में है, ये फास्ट मूवर्स कैटेगरी में, यानी 15 स्टेट्स जो है वो आपके अचीवर्स कैटेगरी में है और बाकी स्टेट्स जो है यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 स्टेट्स जो है ये जो है फास्ट मूवर्स कैटेगरी में है। तो दोस्तों भारत के व्यापार को बढ़ाना है तो लीड्स में आगे बढ़ना ही होगा, यानी कि logistic ease across different state में आगे बढ़ना होगा। लीड्स का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में आ सकता है, इसे जरूर याद रखिएगा। दोस्तों अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है, नवरात्र से लेके दिवाली तक, छठ तक। तो दोस्तों ये उत्सव जो फेस्टिव ट्रीट्स हैं कस्टमर्स के लिए, इसके रूप में सुरक्षा एफडी किसने लॉन्च किया? सुरक्षा एफडी को फिर से शुरू किया है, करीब बहुत सालों के बाद सुरक्षा एफडी को फिर से स्टार्ट किया है दोस्तों डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर ने। डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर ने दोस्तों इसे शुरू किया है, याद रखिएगा।
दोस्तों इसमें आपको तीन साल का एफडी है और यहां पर 7.10% का एनुअल रिटर्न भी है। ठीक है, क्लियर है। पहले साल 7.10, दूसरे साल 7.49% और उसके बाद 7.84%। तो दोस्तों इस तरीके से ये हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट तो दे ही रहा है, साथ में फ्री इंश्योरेंस भी दे रहा है दोस्तों, फ्री इंश्योरेंस भी दे रहा है, मुफ्त बीमा भी दे रहा है। एफडी कराइए और इंश्योरेंस फ्री पाइए। दोस्तों स्लोवाक रिपब्लिक, स्लोवाक गणराज्य में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? दोस्तों पहले जो है हम लोग बचपन में पढ़ते थे स्लोवाकिया, चेकोस्लोवाकिया, है ना, तो हम लोगों को उसकी स्पेलिंग पूछ लेते थे जो है बगल में जो है शर्मा जी, क्योंकि उनका लड़का बहुत तेज था। तो दोस्तों अब देखो चेक रिपब्लिक हो गया, अब है स्लो, स्लोवाक रिपब्लिक हम लोग पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों यहां पर अपूर्वा श्रीवास्तव को भारत की तरफ से एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। अपूर्वा श्रीवास्तव, बहुत सारे राजदूत चेंज हुए हैं दोस्तों, जिसमें से एक अपूर्वा श्रीवास्तव भी हैं जो कि आपकी टोरंटो में थी और अब जो है ये स्लोवाक रिपब्लिक पहुंच गई हैं। स्लोवाक रिपब्लिक जिसे कि स्लोवाकिया के रूप में भी हम लोग जानते थे, इसकी जो कैपिटल है वो है ब्रेटिस्लावा। ब्रेटिस्लावा यूरो करेंसी है दोस्तों, और जुजाना कापुटोवा इसके अध्यक्ष हैं। जुजाना कापुटोवा दोस्तों इसके प्रेसिडेंट हैं। क्लियर है दोस्तों। Who has released a book titled Pandemic Disruptions and Odisha's Lessons in Governance, महामारी व्यवधान और उड़ीसा के पाठ शासन में ये बुक दोस्तों इसका विमोचन किसने किया है? ये बुक दोस्तों नवीन पटनायक जी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किया है। ठीक है, तो दोस्तों यहां पे देखा जाए तो उड़ीसा ने कोरोना के समय में फंड जानवरों तक के लिए निकाले थे, जिसकी वजह से उसे हीरो टू एनिमल अवार्ड दिया गया था। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ गए हैं? क्लियर है? बात समझ में आ गया है? चलो तो दोस्तों जो है यह किताब राज्यसभा सांसद अमर पटनायक जी ने लिखी है, यानी नवीन पटनायक और ये कौन है? अमर पटनायक। बात समझ में आ रही है? तो अमर पटनायक जी ने लिखी है। तो यहां पर इस पुस्तक में उड़ीसा के गवर्नेंस पर बात की गई है, फाइव टी इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी बात की गई है, किस तरीके से उड़ीसा में फाइव टी के माध्यम से दोस्तों कोरोना को कंट्रोल किया गया था। Team work, technology, transparency, transformation और टाइम लिमिट, इस तरीके से गवर्नेंस चलाई गई थी, कोरोना को कंट्रोल किया गया था।
दोस्तों अगर कुछ लेटेस्ट बुक्स की बात करें तो दोस्तों पी साईनाथ ने बुक लिखी है लास्ट हीरोज। आपको बताना है पी साईनाथ को रेमन मैग्सेसे अवार्ड कब मिला था, ठीक है, बात समझ में आ रही है दोस्तों। लता सुरगाथा ये बुक किसने लिखी है? ईरा पांडे ने लिखी है, इंग्लिश में दोस्तों, याद रखिएगा इंग्लिश में, ठीक है। हिंदी वर्जन इसका यतीन्द्र मिश्रा है, इसने भी कई अवार्ड्स जीते हैं। ओके दोस्तों, मुस्कुराते मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियां जीवेश नंदन की बुक है। Ambedkar and Modi reforms ideas performers implementation, ये रामनाथ कोविंद जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। Forging metal Nripendra Rao and Pennar story, ये पवन सी लाल की दोस्तों बुक है। पवन सी लाल ने यस मैन बुक भी लिखी थी। Hero of tiger hill, the hero of tiger hill Subedar major Yogendra Yadav ji की ऑटोबायोग्राफी है दोस्तों, जो कि टाइगर हिल के ही, हीरो रहे थे। दोस्तों India's economy from Nehru to Modi a brief history, ये पुलापरे बालकृष्णन की जो है दोस्तों मूवी जो है बुक है, सॉरी मूवी मेरे मुंह से निकल रहा है। New India selected writing 2014 to 19, ये दोस्तों लॉन्च किया था वेंकैया नायडू जी ने। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। ये स्वर्गीय वित्त मंत्री और डिफेंस मिनिस्टर अरुण जेटली जी के द्वारा जितने ब्लॉक्स लिखे गए थे 2014 से 19 तक में, आ, उनके ऊपर दोस्तों ये कंपाइलेशन बुक है। बीबी माई स्टोरी, ये बेंजामिन नेतन्याहू जो इजराइल के पूर्व प्रधानमंत्री हैं उनकी ऑटोबायोग्राफी है बीबी माई स्टोरी दोस्तों, ये बुक है। ओके क्लियर है दोस्तों। रेत समाधि गीतांजलि श्री की बुक है जिसने इतिहास रचा है। आज तक कभी हिंदी के लिखी हुई बुक को बुकर प्राइज नहीं मिला था, पहली बार हिंदी लेखिका को बुकर प्राइज मिला है गीतांजलि श्री को। गीतांजलि श्री को बात समझ में आ गई, क्लियर है, याद रहेगा। डेजी रॉकवेल ट्रांसलेटर है, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। हरदीप सिंह पुरी जी ने निम्नलिखित में से किस शहर में fifth South Asian geo science conference Geo India 2022 का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन दोस्तों जयपुर में किया गया है। जयपुर राजस्थान, 14 से 16 अक्टूबर के बीच में। थीम था fossils fuel decarbonisation and changing energy dynamics. दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो जयपुर को सिटी ऑफ हैंडीक्राफ्ट और फोक आर्ट यूनेस्को ने चुना था।
दोस्तों फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने वर्ल्ड ट्री सिटी चुना हैदराबाद को। वर्ल्ड ग्रीन सिटी भी अभी वो अवार्ड ले गया हैदराबाद। और हैदराबाद दोस्तों यूनेस्को ने सिटी ऑफ गैस्ट्रोनॉमी चुना ही था। श्रीनगर को जयपुर की ही तरह city of handicraft and folk art चुना गया है। वाराणसी और तमिलनाडु को सिटी ऑफ म्यूजिक और मुंबई को सिटी ऑफ फिल्म जो है चुना था unite UNESCO creative city network ने। बात समझ में आ रही है? तो जयपुर है पिंक सिटी भी इसे कहते हैं दोस्तों। तो ये कैपिटल है राजस्थान की। अशोक गहलोत चीफ मिनिस्टर हैं, कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर हैं दोस्तों। रिन्यूएबल एनर्जी में राजस्थान ने टॉप किया है, योजनाओं के लिए फंडिंग लेने में, लोन लेने में भी, और योजनाओं के लिए दोस्तों इंप्लीमेंटेशन में भी राजस्थान ने टॉप किया है, हमेशा इसका बेहतरीन यूज करता है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा दोस्तों। अभी जो है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट आई है वर्ल्ड वाइड फंड की। अभी क्वेश्चन आया था वर्ल्ड वाइड फंड के लोगों में क्या होता है, तो ये आपका ऑब्जर्वेशन चेक करने के लिए होता है कि जब कोई आपको फोटो दिखाई जाती है तो आप बार बार एक ही फोटो देख रहे हो, लेकिन क्या कभी उस फोटो पे ध्यान दे रहे हो कि इस पे पांडा बना हुआ है, कि इसमें पांडा बना हुआ है। तो दोस्तों यहां पर जो रिपोर्ट आई है इसमें देखा गया है कि दुनिया भर से जो है जानवरों की संख्या 69% कम हो गई है। 1970 के बाद से अभी तक में 69% जो है जंगली जानवरों की आबादी दोस्तों कम हो गई है। ये दोस्तों बहुत बड़ा डेटा एक आया है दोस्तों। नाइन्थ वर्ल्ड आयुर्वेद कांग्रेस और आई, आई, आरोग्य एक्सपो, इसकी मेजबानी दोस्तों दिसंबर में कौन सा राज्य करेगा? Ninth Ayurveda congress and Arogya expo की मेजबानी दोस्तों कौन सा राज्य करेगा? गोवा करेगा। कौन सा राज्य करेगा मेरे भाई? गोवा करेगा। गोवा ने फिफ्टी सेकेंड आईएफएफआई का जो है आईएफएफआई का जो है मेजबानी किया था। फिफ्टी थर्ड का भी यही करेगा। फिफ्टी थर्ड का भी दोस्तों क्या करेगा? यही करेगा। बात समझ में आ रही है? ओके, बात समझ में आ गई दोस्तों। इसके बाद अगर देखा जाए तो अभी छत्तीसवां नेशनल गेम जो है ये आपका गुजरात में संपन्न हुआ है। सैंतीसवां नेशनल गेम दोस्तों कहां होगा? ये भी दोस्त ये भी गोवा में होने वाला है। गोवा भारत का सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट है। 30 मई उन्नीस को पूर्ण राज्य बना था, 30 मई को ये अपना स्टेटहुड डे मनाता है। वैसे आजाद हुआ था ये 19 दिसंबर, 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगीज से, पुर्तगालियों से, ठीक है। सबसे आखिरी में आजाद होने वाले राज्यों में ये रहा है। ओके दोस्तों, नेशनल गेम का विनर कौन था ये आपको बताना है। प्रमोद सावंत दोस्तों यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, पीएस श्रीधरन पिल्लई दोस्तों यहाँ के गवर्नर हैं। ओके तो दोस्तों ये जो आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो होगा ये विजना भारती या विज्ञान भारती या और आयुर्वेद फाउंडेशन द्वारा इसे जो है ऑर्गेनाइज किया जाएगा। दोस्तों name that organisation that recently signed an MOU with Deendayal Antyodaya national rural livelihood mission. दोस्तों दीनदयाल उपाध्याय जो रूरल लाइवलीहुड मिशन है इसके अंतर्गत आदिवासी महिलाओं के कुटीर उद्योग बढ़ाए जाते हैं दोस्तों सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बना करके, है ना। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था स्टेटमेंट बेस्ड। दीनदयाल उपाध्याय योजना पर स्टेटमेंट्स दिए हुए थे बहुत सारे, तो हर चीज आपको याद रखनी होगी। तो दोस्तों वीमेन एंटरप्रेन्योर्स के को जो है फाइनेंशियल एक्सेस में इनेबल करने के लिए यहाँ पे दीनदयाल उपाध्याय योजना ने दोस्तों global alliance for mass entrepreneurship के लिए के साथ टाई अप किया है। GAME के साथ दोस्तों क्या किया है, टाई अप किया है। बात समझ में आ रही है? गेम के साथ टाई अप किया है। DAY day NRLM ने गेम के साथ टाई अप किया है। बस इतना शॉर्ट में याद रख लो। दोस्तों the objective of this partnership to identify and train Vitta Sakhis from self help groups who can help women entrepreneurs. तो दोस्तों वीमेन एंटरप्रेन्योर्स की मदद कर सकता है जो उनमें से सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में से उनकी पहचान करना। दोस्तों उस संस्थान का नाम बताइए जिसे हाल ही में राजमार्ग निर्माण के लिए, यानी कि जो नेशनल हाईवेज हैं दोस्तों उनके लिए नवीन समाधानों में सहयोग के लिए राष्ट्रीय राजमार्ग और बुनियादी ढांचा विकास निगम लिमिटेड के साथ NHIDCL के साथ टाई अप किया है, तो आईआईटी पटना ने किया है दोस्तों, ठीक है, आईआईटी पटना ने किया है for cooperation in innovative solution for highway construction. बात समझ में आ रही है, क्लियर है?
तो दोस्तों सरकारी कंपनी है जो कि नेशनल हाईवे बनाती है एनएचआईडीसीएल, इसने आईआईटी पटना के साथ दोस्तों क्या किया है, टाई अप किया है। याद रहेगा सभी लोगों को। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों भारतीय सेना ने किसकी स्मृति में United Service Institution of India में चेयर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की है? दोस्तों एक चीज याद रखिएगा, आपको एग्जामिनेशन में सब जो, जो current affairs की क्लास जिसमें ज्यादा से ज्यादा current affairs आपके कवर हो उसे आपको जरूर कवर, अ, करना चाहिए। कोई भी करंट अफेयर आपका छूटा तो आपके एक नंबर छूट जाएंगे और एक एक नंबर पे हजारों विद्यार्थी हैं, इसलिए कोई भी करंट अफेयर छूटना नहीं चाहिए। इसलिए क्लास बहुत, अ, चुन के चुनिए, चुन के चुनिए कि जिसमें ज्यादा से ज्यादा current affairs कराए जा रहे हों, ऐसी क्लासेस को ही आप जो है दोस्तों एग्जाम तक कम से कम फॉलो करिए। उसके बाद आप प्रेम की दीवानी बनिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप प्रेम की दीवानी है, प्रेम की दीवानी बनिए, लेकिन एग्जाम निकाल लीजिए एक बार। दोस्तों भारतीय सेना ने किसकी स्मृति में United Service Institution of India में चेयर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की है? चेयर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना दोस्तों की है यहां पर lieutenant general PS Bhagat ji, अ, के जो है स्मृति में। ठीक है, क्लियर है। भारतीय सेना ने दोस्तों ये चेयर ऑफ एक्सीलेंस जो है ये दिया गया है United Service Institution of India New Delhi में। ओके, 103वीं जयंती है पीएस भगत जी की। दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल पीएस भगत आखिर हैं कौन? तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान प्रतिष्ठित विक्टोरिया क्रॉस जीतने वाले भारत के पहले अधिकारी, पहले भारतीय अधिकारी और उत्तरी कमान के पहले जनरल ऑफिसर कमांडर चीफ थे दोस्तों। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। मेजर जनरल एसजी पिट्रे, उनको अवार्ड भी दिया गया है इनॉग्रल चेयर ऑफ एक्सीलेंस के लिए। एक बुक इन्होंने लिखी है प्रेम भगत जी के ही नाम पर, legacy of lieutenant general Prem Bhagat, a visionary and strategic leader. ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों, याद रखिएगा। ओके, निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व को हाल ही में बोल्ट ऑडियो प्राइवेट लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया है? तो बोल्ट ऑडियो प्राइवेट लिमिटेड के जो दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर के रूप में भारतीय क्रिकेट टीम के टी ट्वेंटी के सबसे ज्यादा 2022 में रन बनाने वाले सूर्य कुमार यादव और दोस्तों सैफ अली खान, इन दोनों लोगों को दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। दोस्तों सूर्य कुमार यादव अभी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में एक वार्म अप मैच खेल रहे थे।
हाफ सेंचुरी बनाने के बाद ये बोल रहे थे अरे यार मारने का मन नहीं कर रहा है। ये बात इनकी स्टंप में रिकॉर्ड हो गई और दोस्तों अगले ही बॉल पे ये आउट हो गए। तो मतलब अब इनकी जो है इस डायलॉग पे बहुत ज़्यादा जो है न्यूज़ बन रही है कि ये बोल रहे थे मारने का मन नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आपको मैं ऐसी खबरें भी इस क्लास में बता दे रहा हूं जिनका एग्जामिनेशन से कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपके मूड रिफ्रेशमेंट के लिए जो है अच्छा आप लोगों के लिए ये न्यूज़ है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने सशस्त्र बल युद्ध हताहत कल्याण कोष में, जो कि सैनिक जो है दोस्तों युद्ध में विकलांग हो जाते हैं या फिर दोस्तों जिनकी डेथ हो जाती है, उनके बच्चों के लिए दोस्तों उनके वित्त पोषण के लिए मां भारती के सपूत वेबसाइट लॉन्च हुई है, जिसमें आप डोनेशन देंगे तो उनकी मदद होगी। इस वेबसाइट का गुडविल एम्बेसडर किसको बनाया गया? इस वेबसाइट का जो है दोस्तों गुडविल एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो दोस्तों अमिताभ बच्चन को मां भारती के सपूत का गुडविल एम्बेसडर बनाया गया। मां भारती के सपूत का गुडविल एम्बेसडर अमिताभ बच्चन को बनाया गया। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों? आपने हैरी पॉटर देखा होगा तो उसमें हैग्रिड को देखा होगा, जो हैग्रिड जो है हैरी पॉटर की मदद करते थे, खूब मोटे से थे दोस्तों, उल्लू उल्लू उनके साथ रहते थे। दोस्तों यहां पर अगर देखा जाए तो जो ब्रिटिश एक्टर थे हैग्रिड, इनका निधन हो गया है 72 इयर्स के उम्र में, लेकिन इनका ओरिजिनल नाम क्या था? Anthony Robert Macmillan. Over Anthony Robert Macmillan, Hagrid तो हैरी पॉटर में नाम था ना। तो दोस्तों जो है यहां पर एक इंपॉर्टेंट है, यहां पे इन्हें रोबी कोल्ट्रेन के नाम से भी जाना जाता था पेशेवर रूप में, यानी कि प्रोफेशनल रूप में, यानी जो है इंडस्ट्री में। इन्होंने रूबस हैग्रिड का किरदार निभाया था हैरी पॉटर में। ठीक है, तीन बाफ्टा अवार्ड भी इन्होंने जीते हैं दोस्तों। दोस्तों the philosophy of modern song book किसने लिखी है जो नवंबर में लॉन्च होने वाली है? तो दोस्तों मॉडर्न सॉन्ग की भी कोई फिलॉसफी होती होगी, ऐसा हम लोग जो है सुन रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है।
कि दोस्तों चक चकाचक चकाचक हूं मैं, और ऐसे गानों की भी कोई फिलॉसफी होती होगी। तो दोस्तों ये बॉब डिलन जो है ऐसे जो है मॉडर्न सॉन्ग की फिलॉसफी वाली बुक लेके आ रहे हैं। बॉब डिलन अपने आप में बहुत बड़े दोस्तों जो है सिंगर हैं। ओके, क्लियर है। तो दोस्तों हाय हुकू हाय हुकू हाय हाय और नाना ना नारे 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 नाना नारे नारे ना, इन सब गानों की भी कोई फिलॉसफी होती है। हम लोग को ये बुक का इंतजार रहेगा, नवंबर में दोस्तों ये बुक आएगी। बॉब डायलन दोस्तों नोबेल पुरस्कार विजेता भी हैं, है ना, तो इनकी बुक आने वाली है भैया, हम लोग इसको पढ़ेंगे। 2016 में इन्हें लिटरेचर के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है क्रॉनिकल वॉल्यूम वन के लिए, ठीक है। बॉब डायलन की प्रमुख पुस्तकें हैं the lyrics, Tarantula, younger than that now, younger than that now. बात समझ में आ रही है। तो दोस्तों जो है submarine launch ballistic missile, submarine launch ballistic missile जिससे मिसाइलों के के परिवार के रूप में जाना जाता है, किस संगठन द्वारा स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है? दोस्तों अभी एक सबमरीन से एक बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया है, आपको उसका नाम बताना है। दोस्तों डीआरडीओ के द्वारा जो है इस, इसको डेवलप किया गया है। दोस्तों के परिवार का मतलब क्या है कि कुछ मिसाइल्स हैं जो के फैमिली से आती हैं। के जो है दोस्तों ये अब्दुल कलाम साहब के नाम पे रखा है, अब्दुल कलाम साहब के नाम पे रखा गया है। अब्दुल कलाम साहब को ही मिसाइल मैन ऑफ इंडिया रखते हैं, तो कलाम नाम उनका है, इसलिए के फैमिली इन मिसाइलों के रेंज को कहा जा रहा है। डीआरडीओ के हेड दोस्तों कौन है? समीर कामत हैं। जो जो लोग जी सतीश रेड्डी याद करके बैठे हैं, पहली बात तो वो अपने आप को अपडेट कर लें। तो समीर कामत दोस्तों हैं और डीआरडीओ के जो आपके हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में, और 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन, फर्स्ट जनवरी 1958 को इसका इनॉग्रेशन हुआ था, स्टेब्लिशमेंट हुई थी। बलस्य मूलम विज्ञानम, यानी कि दोस्तों बल के मूल में, बेस में साइंस होता है। तो दोस्तों ये जो है आदर्श वाक्य जो है डीआरडीओ का है, ये आदर्श वाक्य डीआरडीओ का है। तो दोस्तों जो है ये सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल, जिसको के फैमिली ऑफ मिसाइल भी कहा जाता है, ये डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया। के फिफ्टीन मिसाइल जिसको सागरिका नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, इसकी मारक क्षमता साढ़े सात सौ किलोमीटर है और भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति के ना, नाम पर दोस्तों इसका नाम के फिफ्टीन रखा गया है। इसी के परिवार के चार मिसाइलों का विकास और परीक्षण भी जो है डीआरडीओ द्वारा किया गया है। ठीक है, तो के फोर मिसाइल जो है दोस्तों उसकी मारक क्षमता साढ़े तीन हजार किलोमीटर है। के फिफ्टीन की क्षमता कितनी है? साढ़े सात सौ। के फोर मिसाइल की मारक क्षमता कितनी है? साढ़े तीन हजार किलोमीटर। दोस्तों ये जो है साढ़े तीन हजार किलोमीटर चाइना फाइना पाकिस्तान पाकिस्तान बड़े दूर तक रेंज ले लेंगे। तो दोस्तों इसी का जो परीक्षण जनवरी 2020 में किया गया था दोस्तों विशाखापट्टनम के कोस्ट से, ठीक है, और अभी किसका परीक्षण किया गया है ये आपको बताना है। ठीक है, पीएसएलवी का नाम नहीं चेंज होने वाला है, पीएसएलवी की जगह नया रॉकेट आ गया है एन जो है यार नेक्स्ट जनरेशन वाला। जैसे पुरानी तुम्हारी बजाज स्कूटर की जगह नई एक्टिवा आ गई है ना, वैसे ही। एनएस राजन को हाल ही में दोस्तों advertising standard council of India के प्रेस चेयरमैन के रूप में अपॉइंट किया गया है। दोस्तों advertising standard council of India का हेडक्वार्टर कहां पर है? ये है मुंबई में, ये है मुंबई में दोस्तों। तो दोस्तों ये advertising standard council of India को 1985 में स्टेब्लिश किया गया था, मुंबई में हेडक्वार्टर है और एनएस राजन को दोस्तों जो है इसका हेड बनाया गया है। वन पार्टनर्स एलएलपी के दोस्तों डायरेक्टर हैं एनएस राजन, इनको सर्वसम्मति से इसमें चुना गया है। दोस्तों international day for the eradication of poverty, गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों मनाया जाता है 17 अक्टूबर को। कब मनाया जाता है मेरे भाई? 17 अक्टूबर को, पॉवर्टी को खत्म करने के लिए। दोस्तों इसी के लिए 2019 में अभिजीत बनर्जी को इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज मिला था फॉर उन for his practical approach to for the eradication of poverty. दोस्तों वर्ल्ड पॉवर्टी को खत्म करने के लिए उनके प्रैक्टिकल अप्रोच के लिए उनकी पत्नी, उनकी वाइफ एस्थर डुफ्लो को, उनके दोस्त माइकल क्रेमर को और अभिजीत बनर्जी जिनका जन्म बॉम्बे में हुआ था, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटीज में से एक मानी जाती है, उनमें तीनों लोगों ने रिसर्च किया था दोस्तों, जिसके लिए इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज उन्हें मिला था। वो दूसरे भारतीय थे। पहले भारतीय 1998 में अमर्त्य सेन साहब थे, जिन्होंने वेलफेयर इकोनॉमी का की जो है दोस्तों कॉन्सेप्ट को दिया था। इन्होंने दोस्तों जो है गरीबी उन्मूलन को दिया था, उन्होंने वेलफेयर इकोनॉमी को दिया था। दोस्तों इस बार banking और फाइनेंशियल क्राइसिस के कॉन्सेप्ट को देने वाले तीन इकोनॉमिस्टों को इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज मिला है, जिसमें बर्नांके जी तो फेडरल रिजर्व बैंक के हेड थे जब 2008 में ग्लोबल रिसेशन आया था, सब प्राइम क्राइसिस आई थी, अमेरिका का सबसे बड़ा बैंक डूब गया था। दोस्तों इंटरनेशनल सोलर अलायंस की फिफ्थ असेंबली दोस्तों किसकी प्रेसिडेंसी में हो रही है? तो ये नई दिल्ली में हो रही है दोस्तों, और भारत की प्रेसिडेंसी में हो रही है। भारत की ही प्रेसिडेंसी में दो साल से है दोस्तों इंटरनेशनल सोलर अलायंस, और अजय माथुर इसके हेड हैं। अजय माथुर दोस्तों इसके हेड हैं, याद रखिएगा। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, 17 से 20 अक्टूबर के बीच में ये हुआ है। 109 कंट्रीज दोस्तों इसके पार्टिसिपेंट हैं। 109 देशों के प्रतिभागी इस चार दिवसीय आयोजन में दोस्तों अपने अनुभव साझा करेंगे। ओके, गुड़गांव में दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है। 104थे मेंबर के रूप में नेपाल ऐड हुआ था जब शेर बहादुर देउबा भारत आए थे। दोस्तों न्यू एजुकेशन पॉलिसी के कस्तूरी रंगन साहब की अध्यक्षता में 2020 में आई थी, जिसमें यह बोला गया था कि हायर एजुकेशन हो चाहे कोई भी एजुकेशन हो, उसमें मातृभाषा को महत्व मिलेगा। तो मातृभाषा को महत्व देने की दिशा में, मातृभाषा को दोस्तों महत्व देने की दिशा में यहां पर हिंदी, हिंदी में दोस्तों एमबीबीएस कोर्स की किताबें लॉन्च की गई हैं। अभी तक इंजीनियर और डॉक्टरी पढ़ने के लिए इंग्लिश मीडियम में पढ़ना पड़ता था। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम में नहीं पढ़ पाते थे वो डॉक्टर इंजीनियर नहीं बन पाते थे दोस्तों। अब जो है डॉक्टर हिंदी वाला भी बन सकता है, जिसको इंग्लिश नहीं पढ़ने आती वो भी डॉक्टर बन सकता है दोस्तों। ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी इसरो के पूर्व हेड के कस्तूरी रंगन साहब का ड्रीम प्लान है दोस्तों। जल्द ही दोस्तों हिंदी में इंजीनियरिंग की पढ़ाई भी शुरू होगी। दोस्तों अमित शाह जी, नरोत्तम मिश्रा और मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान, बहुत सारे लोग फोटो में दिख रहे थे। पीएम मोदी ने नई शिक्षा नीति में बच्चों की मातृभाषा को महत्व देकर एक बहुत ही बड़ा ऐतिहासिक फैसला लिया है, ऐसा भी यहां पे कहा गया है।
दोस्तों किस कंपनी ने भारत की पहली aluminium freight train rake develop की है? India's first aluminium freight train rake दोस्तों डेवलप की है हिंडाल्को ने। किसने की है मेरे भाई? आदित्य बिरला की हिंडाल्को स्टील कंपनी ने दोस्तों इसे डेवलप किया है। ओके, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों अश्विनी वैष्णव जी जो कि रेलवे मिनिस्टर है, उड़ीसा के भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पर दोस्तों माल ढुलाई रैक, वो भी एल्युमिनियम माल ढुलाई रैक का उद्घाटन किया। दोस्तों पहली वंदे भारत फ्रेट ट्रेन दोस्तों कहां से कहां के बीच में चली है? पहली वंदे भारत फ्रेट ट्रेन कहां से कहां के बीच में चली है? फटाफट आंसर बताइएगा। एक रेक अपने जीवन काल में 14,500 टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कम कर सकता है। इसका उद्देश्य माल ढुलाई को आधुनिक बनाना, ईंधन की कम खपत के कारण कार्बन फुटप्रिंट को कम करना है। दोस्तों प्रधानमंत्री ने अंब अदौरा ऊना से नई दिल्ली के लिए नई वंदे भारत एक्सप्रेस के उद्घाटन को हरी झंडी दिखाई। यह देश में शुरू की गई कौन से नंबर की वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन थी? दोस्तों पहली तो दिल्ली से वाराणसी चली, मोदी जी के संसदीय क्षेत्र गई। दूसरी वाली चली 2019 में ही, दोनों चली, और वो गई दोस्तों कटरा, जो कि नया नया रेलवे स्टेशन बनाया था मोदी जी ने। दोस्तों पहले जम्मू उतरना पड़ता था माता वैष्णो के दर्शन करने के लिए, अब कटरा उतरना पड़ता है, सीधे कटरा उतरना पड़ता है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई। हम ही तुमको पढ़ाए कि तीन कंपनी मिला के किया, तुम हमें सिखा रहे हो। ठीक है भाई, बाकी भी लोग सहयोग किए हैं, हम ही ने तुम्हें इसी क्लास के स्टार्टिंग में पढ़ाया है, अब तुम हम ही को याद दिला रहे हो। वाह वाह बेटा वाह, बहुत बड़े हो गए तुम लोग। दोस्तों प्रधानमंत्री ने जो है उसके बाद तीसरा वंदे भारत एक्सप्रेस गुजरात में शुरू किया, गांधीनगर से लेके मुंबई के बीच में, क्योंकि वहां भी इलेक्शन है। अब चौथा वंदे भारत ट्रेन था दोस्तों जो अंब अदौरा से ऊना से शुरू किया। जो मैंने पूछा है उसका जवाब किसी ने दिया है कि नहीं दिया है? मेरी गलतियां ही निकालते रहोगे। जो मैंने पूछा कि भाई फ्रेट ट्रेन भारत की पहली वंदे भारत फ्रेट ट्रेन कहां से कहां के बीच में चली, इसका जवाब ना देना तुम लोग, यही बताना एक ही हिंडाल्को के साथ दो कंपनी और थी। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि वो ट्रेन जो है फ्रेट ट्रेन जो है वो दिल्ली से मुंबई के बीच में चल रही है। फ्रेट ट्रेन जो है दिल्ली से मुंबई के बीच में चल रही है। फ्रेट ट्रेन जो है वंदे भारत वाली एकदम एडवांस टेक्नोलॉजी वाली दिल्ली से मुंबई के बीच में चल रही है।
दिल्ली से मुंबई। दोस्तों हाल ही में जारी टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग 2023 के अनुसार निम्नलिखित में से किसने वर्ल्ड रैंकिंग सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो दोस्तों according to recently released Time Higher Education ranking 2023 which of the following has top the world ranking list? तो दोस्तों वर्ल्ड रैंकिंग लिस्ट जो है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने दोस्तों जो है टॉप किया है। तो दोस्तों टाइम्स की जो हायर एजुकेशन रैंकिंग में किसने टॉप किया है? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने सातवें साल लगातार दोस्तों टॉप किया है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। <clears throat> दोस्तों मैंने आपको शुरू में एक ब्लड रिलेशन पढ़ाया था, आपको एक खानदान की स्टोरी बताई थी जिसमें किसी स्टूडेंट ने कहा था खानदान के बारे में मत बताइए। तो दोस्तों यहां पर देखा जाए तो अभी उसी खानदान की यहां पे आपको जिक्र फिर से आ गया कि दोस्तों गाथा स्वराज की, गाथा स्वराज की दोस्तों आजादी के अमृत महोत्सव पर एक गैलरी का उद्घाटन सिंधिया संग्रहालय में किया गया, जय विलास पैलेस में ग्वालियर में। जय विलास पैलेस में ग्वालियर में अमित शाह ने इसका उद्घाटन किया। दोस्तों जय विलास पैलेस में इतने बड़े बड़े झूमर लगे हैं, ट्रेन से भाई साहब डाइनिंग हॉल में जाओ ले जाओ, ट्रेन से जो है लोग खाना खाते हैं भाई साहब, ट्रेन चलती है टेबल पे। सोचो मैंने तो देखा है यार, वहां पे जाओगे तुम भी, बहुत मजेदार महल है। मतलब महल ऐसा है कि मॉडर्न महल है, क्योंकि वहां पे रहते हैं खुद जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया, उनके महाराज, उनके फादर माधवराव सिंधिया, उसकी उनकी राजमाता विजय राजे सिंधिया सब रहती थी। तो इसलिए ये महल जो है वो वाला नहीं म्यूजियम टाइप का कि पुराने समय में ऐसा रहते थे, अभी भी ये लोग रहते हैं, तो पूरा मेंटेन है। जयविलास पैलेस जो है ये ग्वालियर में है दोस्तों, ये आपके क्वेश्चन एग्जाम में भी आ सकते हैं। तो दोस्तों जयविलास पैलेस में मराठा जो है कि इतिहास के बारे में ज्यादा बताया जा रहा है, जैसे रानी लक्ष्मीबाई के बारे में, सिंधिया के बारे में, गायकवाड़ के बारे में, होलकर के बारे में, नेवलकर के बारे में, भोसले के बारे में, पवार के बारे में। दोस्तों मराठा शासकों के इतिहास को दर्शाया जा रहा है। गाथा स्वराज की मराठा गैलरी है दोस्तों। सोचो मराठा गैलरी है और है एमपी के ग्वालियर में, क्योंकि पहले तो ऐसे जो है कि मराठा साम्राज्य पूरा एमपी तक था ना, पहले एमपी गुजरात और महाराष्ट्र डिवाइड कहाँ थे, तो वो कर्नाटक वाला एरिया भी जो है गोलकुंडा, फुलकुंडा, बीजापुर, ये सब जो है दोस्तों मराठा साम्राज्य के अंतर्गत आता था। टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग के अनुसार वर्ल्ड रैंकिंग सूची में कौन सा देश टॉप पर है दोस्तों? तो जाहिर सी बात है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी टॉप पर है।
वर्ल्ड स्टूडेंट रैंकिंग में लंदन टॉप पर रहता है और यूके स्कॉलरशिप में टॉप पर रहता है तो यूके ही उसमें टॉप पर रहेगा। तो दोस्तों यूके ही यहाँ पे टॉप पर है। दोस्तों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पहले नंबर पर है यहाँ पर, दूसरे नंबर पे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है और तीसरे नंबर पे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है दोस्तों टाइम्स हायर एजुकेशन की इस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, जिसमें 104 देशों के दोस्तों करीब करीब 1800 यूनिवर्सिटीज को, 1799 यूनिवर्सिटीज को लिया गया था सर्वे में। दोस्तों यूके की कैपिटल लंदन है, प्राइम मिनिस्टर हैं लिज ट्रस, अभी मैडम बनी है 56, इनका भी खतरे में ही है, इनको भी दोस्तों असहयोग ही मिल रहा है। पाउंड यहाँ की करेंसी है। ऋषि सुनक जब तक प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे तब तक चीजें जो है सुचारू रूप से लग रहा है वहां की नहीं चलेगी। दोस्तों एनएचआईडीसीएल ने राजमार्ग निर्माण में इनोवेशन के लिए किस आईआईटी के साथ टाई अप किया है? तो दोस्तों नेशनल हाईवे वाली जो है इस सरकारी कंपनी ने दोस्तों इनोवेशन के लिए आईआईटी पटना के साथ टाई अप किया है। पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्र था, जो मगध साम्राज्य की राजधानी थी। दोस्तों वर्ल्ड स्पाइन डे कब मनाया जाता है, विश्व रीढ़ दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। 16 अक्टूबर को दोस्तों मनाया जाता है वर्ल्ड स्पाइन डे। दोस्तों भारतीय सेना ने कितनों बैंकों के साथ अग्निवीर सैलरी अकाउंट्स के लिए दोस्तों टाई अप किया है? अग्निवीर दोस्तों योजना आई थी, बहुत ज्यादा जो है <clears throat> रही थी आपके चर्चा में। साढ़े सत्रह साल से लेके इक्कीस साल तक के युवा दोस्तों इसमें हिस्सा ले सकते हैं। आर्मी भर्ती हो, चाहे एयरफोर्स भर्ती हो, चाहे नेवी भर्ती हो, इन सब में दोस्तों इसका जो है अग्निवीर के माध्यम से होंगे। चार साल बाद जो है ट्रेनिंग के बाद जो फिटेस्ट ऑफ द एकदम फिट होगा उसे दोस्तों जो है लिया जाएगा, और जो फिट ऑफ द फिटेस्ट नहीं होगा उसे बाहर कर दिया जाएगा। 25% लोग 15 साल की पूरी नौकरी करेंगे, बाकी 75% लोग चार साल बाद बाहर कर दिए जाएंगे। इस साल कोरोना के दो साल से भर्ती नहीं निकल रही थी, इसलिए 23 साल तक के लोग इस बार भर पाए हैं, लेकिन अगले साल से 21 साल तक के लोग ही भर पाएंगे। ठीक है, हाँ, अग्निवीरों को रिटायरमेंट पे पैसा भी मिलेगा, सैलरी भी मिले, मिलेगी और दोस्तों बहुत सारी चीजें मिलेगी, लेकिन पेंशन उनको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहां पर 11 बैंकों के साथ टाई अप किया गया है सैलरी अकाउंट अग्निवीरों का मैनेज करने के लिए।
ठीक है, 11 इंडियन बैंकों के साथ टाई अप किया गया। दोस्तों लीड में यानी लॉजिस्टिक इंडेक्स चार्ज चार्ट में दोस्तों कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अचीवर्स कैटेगरी में क्लासिफाइड किया गया है? तो दोस्तों अचीवर्स कैटेगरी में 15 राज्यों को रखा गया है। 15 राज्यों को दोस्तों इसमें अचीवर्स कैटेगरी में रखा गया है लीड में। ठीक है, तो लीड यानी कि logistic ease in different states ऐसे करके है। ठीक है, लीड्स का फुल फॉर्म क्या है? लीड्स का फुल फॉर्म दोस्तों logistic ease across different states. यार मुझे तो याद हो गया लीड्स का फुल फॉर्म। जल जीवन मिशन के लक्ष्य को प्राप्त करने वाला एकमात्र राज्य कौन सा है? तो दोस्तों आप कह रहे होंगे कि जल जीवन मिशन तो सर सब बहुत सारे राज्यों ने अचीव कर लिया है। दोस्तों यहां पे इस क्वार्टर वन और क्वार्टर टू में कुछ टारगेट दिए गए थे, इनको दोस्तों जो है किसने पूरा किया है? तो टारगेट्स को पूरा करने वाला कि इतने गांव को इतने लोगों को तुम्हें पानी पहुंचाना है, ये टारगेट पूरा करने वाला एकमात्र राज्य क्वार्टर वन और क्वार्टर टू में तमिलनाडु है, जो भारत सरकार द्वारा दिए गए टारगेट को ओवर अचीव कर रहा है। तो दोस्तों ये जल जीवन मिशन का टारगेट है 2024 तक सबके पास घर जो है सबके घर में पानी पहुंचा देना, और प्रधानमंत्री आवास योजना का है सबके पास घर पहुंचा देना। ठीक है, तो कई लोग ने ये कहा कि पानी तो पहुंच गया, घर नहीं पहुंचा है अभी तक हमारे पास। तो दोस्तों जो है 69.57 लोग हाउस होल्ड जो है यहाँ पे जिनके पास टैप कनेक्शन तमिलनाडु ने पहुंचा दिया है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है। डोमेस्टिक टूरिस्टों को इस बार इसने सबसे ज्यादा अट्रैक्ट किया है। डोमेस्टिक टूरिस्टों को इस बार इसने क्या किया है, सबसे ज्यादा अट्रैक्ट किया है। बात समझ में आ रही है? चलिए दोस्तों, which state topped the public affair index in big state? बड़े राज्यों में सार्वजनिक मूल्यों के सूचकांक में कौन सा राज्य टॉप पर है? तो दोस्तों पब्लिक अफेयर इंडेक्स में जो है यहां पर हरियाणा ने टॉप किया है। पब्लिक अफेयर इंडेक्स में किसने टॉप किया है मेरे भाई? हरियाणा ने टॉप किया है। दूसरे नंबर पे तमिलनाडु है, फिर केरल है, छत्तीसगढ़ है, पंजाब है और कर्नाटक है। हरियाणा ने अभी दोस्तों इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए दुबई के साथ भी टाई अप किया है। किसके साथ टाई अप किया है? दुबई के साथ टाई अप किया है। दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड जो है Asian coast guard agency meeting को के हेड्स को होस्ट कर रहा है, यानी कि पूरे इधर देखा जाए तो एशियन कोस्ट गार्ड्स के जितने भी दोस्तों हेड्स हैं वो सब यहाँ पे आए हैं, भारत में आए हैं दोस्तों। इसकी कौन सी बैठक की मेजबानी कर रहा है इंडियन कोस्ट गार्ड? तो दोस्तों ये अठारहवीं जो है head of Asian coast guard की मेजबानी कर रहा है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा दोस्तों। अगर हम लोग बात करें तो यहां देखिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी भी हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड के हेड हैं दोस्तों वीरेंद्र सिंह पठानिया, वो भी हैं। वीरेंद्र सिंह पठानिया दोस्तों वो भी हैं। और यहाँ पे अगर बात करें वयम रक्षाम इसका है, वो है आदर्श वाक्य है इंडियन कोस्ट गार्ड का। और अभी ध्रुव हेलीकॉप्टर जो है इंडियन कोस्ट गार्ड को मिला था तो भी न्यूज बनी थी दोस्तों। इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए जो है एक जो है इनके जो मंथली सैलरीज है उनको दोस्तों ऑटोमेटेड जो है इनका कैलकुलेशन हो जाए, इसके लिए पद्मा भी लॉन्च किया गया था। इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए ही पद्मा लॉन्च किया गया था ना, आ, कुछ ऐसे करके था, डेली अलायंस का जो है कुछ था ऑटोमेशन के लिए, पेरोल पेरोल ऐसे करके कुछ था दोस्तों। ठीक है, पद्मा का फुल फॉर्म थोड़ा आप लोग बताइए याद करके कि क्या था, फटाफट बताओ। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो बंधन बैंक ने दोस्तों किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? बंधन बैंक दोस्तों जो कि नॉर्थ ईस्ट का या ईस्ट का आप कह लो तो दोस्तों एकदम आखिरी में स्टार्ट हुआ बैंक है 2015 में, 2013 में इसे लाइसेंस मिल गया था दोस्तों। सीएस घोष इसके हेड हैं। पश्चिम बंगाल की ये माइक्रो फाइनेंस कंपनी थी जिसको लाइसेंस मिला था। बंधन बैंक और आईडीएफसी बैंक के बाद आज तक किसी भी बड़े बैंक को लाइसेंस नहीं मिला है। 2013 में इन लोग को लाइसेंस दे दिया गया था, दो ही ये आखिरी बैंक हैं। तो आप कहोगे सर उसके बाद तो बहुत सारे बैंक आए। जी, उसके बाद वो स्मॉल बैंक को पेमेंट बैंक आए हैं। 100 करोड़ वाला पेमेंट बैंक, 300 करोड़ वाला स्मॉल बैंक आया है, 1000 करोड़ वाला यूनिवर्सल बैंक आखिरी वही दोनों आए थे, इसके बाद से कोई नहीं आया है। ठीक है, तो बंधन बैंक आपके आखिरी बैंकों में से है जो कि सबसे लेटेस्ट बैंकों में से कहेंगे, आखिरी शब्द गलत हो जाएगा, सबसे न्यू बैंक में से कहेंगे। तो दोस्तों सौरभ गांगुली को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। बंधन बैंक बहुत बेहतरीन काम भी कर रहा है, बहुत बेहतरीन काम भी कर रहा है। पद्मा का फुल फॉर्म है payroll automation for disbursement of monthly allowance. बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब है। तो दोस्तों सौरभ दादा जो है अभी लक्स कोजी के भी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। जब से इन्हें दोस्तों बीसीसीआई के हेड के पोस्ट से हटाया गया है और जय शाह को नहीं हटाया गया है, तब से ममता बनर्जी और बंगाल वालों को मौका मिल गया, क्योंकि ये इस, इनका यूज करना चाहते थे बंगाल के लोगों को वोट को इकट्ठा करने के लिए बीजेपी वाले, और इन्होंने बीजेपी ज्वाइन करने से मना कर दिया, जिसके बाद ममता बनर्जी ने इनको हाथों हाथ उठा लिया है और बोला है कि जो आप, आपने दादा के साथ सही नहीं किया, यानी बंगालियों को और <laughs> भड़का रही है बीजेपी के खिलाफ। तो दोस्तों यहाँ पर सही खेल गई दीदी, दीदी सही खेल गई। तो दोस्तों जो है सौरभ गांगुली जी जो है वो बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर बन भी गए, ठीक है। सीएस घोष दोस्तों बंधन बैंक के सीईओ हैं, हेडक्वार्टर है इसका कोलकाता में। ओके, क्लियर है। तो इस समय न्यूज में भी है। दोस्तों वर्ल्ड फूड डे किस दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड फूड डे किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। 16 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर रोम में है दोस्तों, इटली में। दोस्तों इसका जन्म 16 अक्टूबर 1945 को हुआ था। इसके 75 साल जब पिछले साल पूरे हुए तो 75 का सिक्का भी भारत सरकार ने जारी किया था। दोस्तों 16 नवंबर 1945 को इसी के एक महीने बाद आपका वो आया था यूनेस्को पेरिस वाला, जिसने 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट चुने, 50 टेक्स, टेक्सटाइल्स चुने हैं और 14 इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज चुने हैं और 75 रामसर साइट चुने हैं। दोस्तों इसके बाद जो है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने यूनाइटेड नेशन के साथ मिलकर वर्ल्ड फूड प्रोग्राम चलाया, जिसको नोबेल पीस प्राइज मिला था दो साल पहले। रोम इटली में उसका भी हेडक्वार्टर, यानी खाने पीने की चीजों का हेडक्वार्टर रोम इटली में ही होता है। इंटरनेशनल फाइनेंशियल ये जो है agriculture development, international fund for agriculture development का भी हेडक्वार्टर, यानी यहाँ खाने पीने की जितनी चीजें हैं उसका हेडक्वार्टर रोम इटली में, यानी कि खाना खा के रोम रोम खिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ फूड वाली चीजों का उद्गा जो है हेडक्वार्टर यहीं पर है। बात समझ में आ गया? क्लियर है? बात समझ में आ गया? चलिए तो दोस्तों जो है यहां पर एक थीम भी दिख रही है, leave no one behind. Leave no one behind बहुत सारी चीजों की थीम में आजकल आ रहा है। कोई भी भूखा ना सोए, कोई भी पीछे ना छूटे। दोस्तों वर्ल्ड फूड प्रोग्राम में कोरोना के समय में, युद्ध के समय में करीब 100 मिलियन से ज्यादा लोगों को इन्होंने भोजन कराया था, 80 देशों से ज्यादा में। ठीक है, बात समझ में आ रही है? क्लियर है?
कल एक जो है बसंत ने क्वेश्चन दिया था कि सर रूरल वीमेन जो है डे मनाया गया, सर कहीं उसका थीम कुछ और दिखा रहा है, कहीं उसका थीम कुछ और दिखा रहा है। तो आप यूएन वीमेन वाले का मानोगे, इंटरनेशनल डे है तो यूनाइटेड नेशन उसको अप्रूव किया होगा, तो यूएन वीमेन वाली वेबसाइट पे जो थीम दिखा रहा है वो आप मानोगे, बाकी कोई थीम नहीं मानोगे। कभी-कभी क्या होता है थीम की जगह कुछ फोकस वोकस होता है तो वो भी जो है थीम में लोग लिख देते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है गूगल पिछले साल का डेट जो है थीम दिखा रहा होता है, या कोई वेबसाइट पे डेट नहीं पड़ी है आप उसको पिछले साल वाला देख रहे हो। तो इसलिए जो है यूएन वीमेन, क्योंकि वो वीमेन से रिलेटेड है, यूएन से रिलेटेड, यूएन वीमेन वाले पे जो थीम दिखा रहा है उसको आप मानोगे, ठीक है। ये कल आपका एक क्वेश्चन आया था, आपने व्हाट्सएप किया था दोनों डाउट को, ठीक है। और कोई डाउट भी आप लोग आपने भेजा था, और भी कोई डाउट आपने भेजा था दोस्तों? वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे जो है ये किस दिन मनाया जाता है? एनेस्थीसिया दे करके ही दोस्तों ऑपरेशन होता है। एनेस्थीसिया का डॉक्टर अलग से होता है, क्योंकि उसकी क्वांटिटी अगर बढ़ गई तो आपको पैरालिसिस, कोमा में आपकी जान भी जा सकती है। तो दोस्तों एनेस्थीसिया जिसे कि ईथर डे के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों, इसे 16 अक्टूबर को ही मनाया जाता है। 176 साल पहले दोस्तों एनेस्थीसिया की डिस्कवरी की गई थी, जिसमें पेशेंट्स को दोस्तों खतरनाक सर्जिकल प्रोसीजर से बिना पेन फील किए दोस्तों आराम से जो है ऑपरेशन हो जाता है। समझ रहे हैं दोस्तों? First national coal conference and exhibition, पहला राष्ट्रीय कोयला सम्मेलन और प्रदर्शनी किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों ये जो है दिल्ली में आयोजित किया जाएगा कोल कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन, ठीक है। नई दिल्ली में दोस्तों इसे जो है आयोजित किया जाएगा। थीम क्या है? Indian coal sector sustainable mining toward Atmanirbhar Bharat. 16-17 October को आयोजित किया गया। दोस्तों ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? बड़ा ही विवादित इंडेक्स है दोस्तों, बड़ा ही विवादित इंडेक्स है जिसमें हमारी रैंकिंग गिरती जा रही है। दोस्तों जिस जो भूखमरी जहां फूड इमरजेंसी लगी वो 64वीं रैंकिंग पे है। जहां पे खाने को नहीं है, जहां पैसा नहीं है, जहां पे लोग राष्ट्रपति भवन में घुस गए और खाना बना रहे राष्ट्रपति के किचन में जाके, वो 64 नंबर पे जिसको हम पैसा दे रहे हैं। जो टॉप में कंट्रीज हैं उनको गेहूं हम दे रहे हैं, हम गेहूं एक्सपोर्ट बंद कर दिए थे तो लगे थे त्राहिमाम करने, और हमको 107वें नंबर पे रखा है जिस देश ने एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट टॉप पे किया, जिसने गेहूं का एक्सपोर्ट टॉप पे किया, जो कि 5-5 किलो गेहूं अपने हर लोगों को दे रहा है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में, हर आदमी को, मतलब कोई भूखा इस समय सो ही नहीं सकता, क्योंकि सरकार पैसा नहीं ले रही है, फ्री में दे रही है। और वहां हंगर में हमें जो है पाकिस्तान से भी नीचे रखा गया, बांग्लादेश से नीचे, नेपाल से नीचे, म्यांमार से नीचे रखा गया है। बस क्योंकि इनकी दुश्मनी अफगानिस्तान से भी है यूरोपियन देशों की, इसलिए बस अफगानिस्तान से ऊपर रख दिया है, वरना जो है ये पूरी तरीके से बायस्ड है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है। तीन हजार सैंपल साइज है इनका, तीन हजार इनका सैंपल साइज है। इतने बड़े देश का जो सैंपल साइज ये ले रहे हैं, तीन हजार लोगों का डेटा ले रहे हैं। बात समझ में आ रही है? और उसमें भी अगर तीन हजार जो है कांग्रेसी लोग होंगे तो, तो कह देंगे हम तो तीन दिन से कुछ खाए ही नहीं है। कोई कह देगा हम तो पंद्रह दिन से नहीं खाए हैं, हमारा बच्चा तो भाई साहब जो है कि चार दिन से भूखा है। तो ये सैंपल साइज जेएनयू में जाकर के लग रहा है इन्होंने जो है सर्वे किया है। तो दोस्तों ये जो है बड़ा ही मजाक चल रहा है इस समय। इन्वायरमेंट वाले में एक सौ अस्सी देश हैं, हमें एक सौ अस्सीवें नंबर पे रखा गया है इन्वायरमेंट वाले में। मतलब दुनिया में हम इंडियन सांस ले रहे हैं इसीलिए प्रदूषण है, वरना तो पॉल्यूशन होता ही नहीं, वरना तो पॉल्यूशन होता ही नहीं। हम ही सांस ले रहे हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दे रहे, इतना पॉल्यूशन हो जा रहा है। बात समझ में आ रही है दोस्तों? टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग में किस संस्थान ने भारतीय विश्वविद्यालयों में टॉप किया है? तो दोस्तों यहां पर जो है भारतीय ने जो है भारतीय इंस्टीट्यूट में किसने टॉप किया है दोस्तों? तो दोस्तों यहां पर देखा जाए तो आईआईएससी बेंगलुरु ने दोस्तों टॉप किया है। वैसे और भी बहुत सारे जैसे जामिया हमदर्द भी इस लिस्ट में है, बहुत सारे दोस्तों इस लिस्ट में है। करीब पांच इंडियन यूनिवर्सिटीज दोस्तों टॉप फाइव हंड्रेड में है। दुनिया की टॉप फाइव हंड्रेड में भारत की मात्र पांच, भारत की मात्र पांच है दोस्तों। इन पांच भारतीय विश्वविद्यालयों में जो सबसे ऊपर रैंकिंग है वो है आईआईएससी बेंगलुरु की, आईआईएससी बेंगलुरु की दोस्तों है। ठीक है, तो ताबड़तोड़ तरीके से आज हम लोग ने current affairs को कंप्लीट किया दोस्तों, ताबड़तोड़ तरीके से। पीडीएफ आपको GA by Piyush sir Telegram पे मिल जाएगा, यहाँ पे जो है उसको हम लोग ने पिन भी किया है। टेलीग्राम का एड्रेस आपके जो है डिस्क्रिप्शन में भी होगा, बायो में भी होगा, ऊपर चैनल आर्ट पे भी होगा, अबाउट में भी होगा, हर जगह होगा। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा।
चलिए तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने सब कुछ किया, हंसी मजाक भी किया, चर्चा भी की, व्यंग पे भी चर्चा करी, है ना, और बहुत सारे हंसी मजाक भी हम लोग के हुए, सूर्य कुमार यादव जी के कमेंट पर भी चर्चा हुआ, मजा आया, ओवरऑल मजा आया। तो दोस्तों जीए जी के जीएस का वन स्टॉप सेंटर, इसे शेयर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को सब्सक्राइब करवाइए दोस्तों। और अपना जुलाई का मंथली करंट अफेयर जो है हम लोग का टॉप मोस्ट वीडियो बन गया है व्यूड में। तो दोस्तों जो है जुलाई अगस्त सितंबर का जो हम लोग ने मंथली करंट अफेयर किया था मैराथन, वो हमें लग रहा है यूपी ट्रिपल एस सी पेट वाले भी बहुत देखे हैं, है ना। तो वो दोस्तों जो है आ, हम लोगों का बेस्ट व्यू वाला वीडियो जो है चैनल का बन गया है, ठीक है, जुलाई का मंथली करंट अफेयर। और बेस्ट 200 की क्लास दोस्तों आप लोग जो है शाम को 5 बजे होगी, आप लोग ने कोई 9 बजे वाला तो नहीं था ना। चलिए तो दोस्तों कल 9 बजे हुई थी, आप आज से 5 बजे होगी। देखेंगे जिस पे बढ़िया परफॉर्मेंस आएगा उसी टाइम को रखा जाएगा। अब आप लोग और हमारी मर्जी से नहीं टाइम होगा, कुछ दिन 9 बजे कुछ दिन 5 बजे करके देखेंगे परफॉर्मेंस कहाँ अच्छा आ रहा है, उसी समय पे बेस्ट 200 वाली क्लास चलाई जाएगी, ठीक है। चलिए okay, thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, love you all.